Railway loco pilot, technician, NTPC, group D, RPF और railway के सभी एग्जाम्स के लिए आज सामान्य विज्ञान के 50 क्वेश्चंस इस क्लास में आपको बताएंगे। और साथियों ये क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, ये प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस हैं, railway की विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं, इस बार भी आपसे पूछे जाने की पूरी उम्मीद है। तो आज का जो ये क्लास है आपको हर एक वो क्वेश्चन देख लेना है क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए तो बिना देरी किए हुए क्लास को शुरू करते हैं। आप सभी साथियों का स्वागत है xmart study यूट्यूब चैनल पर। और देखिए आज के क्लास का पहला क्वेश्चन है, जब कुएं से पानी की बाल्टी को ऊपर खींचते हैं तो हमें महसूस होता है कि बाल्टी क्या हो गया है। आपने कभी ना कभी कुएं से पानी, देखिए बाल्टी से कुएं के अंदर से पानी ऊपर खींचा होगा तो आपको क्या महसूस होता है कि पानी की सतह से ऊपर जो है बाल्टी भारी हो गई है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पानी की सतह से ऊपर ऊपर भारी हो गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एक कंप्यूटर प्रोग्रामर जो होता है ये क्या करता है? तो देखिए कंप्यूटर प्रोग्रामर ये प्रोग्राम बनाता है। सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कार्बन टेट्राक्लोराइड को अन्य किस नाम से जाना जाता है? काफी महत्वपूर्ण प्रश्न। तो कार्बन टेट्राक्लोराइड जो है ना साथियों, इसको हम पायरिन के नाम से भी जानते हैं, याद रखना। ऑप्शन नंबर सी यहाँ इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, पायरिन, याद रखना पायरिन के नाम से। नेक्स्ट है, देखिए लोहे को या लोहे का जंग लगाने पर लोहे का भार क्या होगा? जब लोहे पर जंग लगता है तो उसके वजन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो देखिए जब भी ये क्वेश्चन पूछे याद रखना, उस जिस भी लोहे पर जंग लगता है लोहे का जो भार होता है बढ़ जाता है, क्योंकि जब लोहे पर जंग लगता है ना साथियों तो उस पर फेरिक ऑक्साइड की एक परत जम जाती है जिसके कारण उसका वजन जो है वो बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है, वह जैविक क्रिया जिसमें ऑक्सीजन मुक्त होती है, भाई वह कौन सी क्रिया है जिसमें ऑक्सीजन गैस बाहर निकलती है, मुक्त होती है? तो याद रखना फोटोसिंथेसिस यानी प्रकाश संश्लेषण, इसमें ऑक्सीजन जो है ये मुक्त होती है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। निम्नलिखित में से किस जोड़े को सही मिलाया गया है? चलिए देखते हैं। विटामिन ए स्कर्वी गलत है क्योंकि स्कर्वी जो है ये विटामिन सी की कमी से होता है। विटामिन बी रिकेट्स, ये भी जोड़ा गलत है क्योंकि रिकेट्स जो है ये विटामिन डी की कमी से होता है। विटामिन सी रतौंधी, ये भी आपका गलत है क्योंकि रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है। विटामिन ई प्रजनन, ये बिल्कुल सही है क्योंकि विटामिन ई की कमी से प्रजनन शक्ति में भी कमी आती है, तो ये जोड़ा आपका सही है, आंसर भी होगा ऑप्शन नंबर डी।
आगे देखिए, घरों में लगे पंखे, बल्ब आदि जो लगे होते हैं वो किस क्रम में लगे होते हैं? याद रखिएगा, घरों में लगे पंखे, बल्ब आदि जो होते हैं ये भाई समानांतर क्रम में लगे होते हैं। ऑप्शन नंबर सी समानांतर, पैरेलल में। अगला है, ऑडियो और वीडियो टेप पर कौन से रासायनिक पदार्थ का लेप रहता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो देखिए, ऑडियो और वीडियो टेप जो होता है उस पर जो रासायनिक पदार्थ का लेप रहता है वह रासायनिक पदार्थ होता है आपका आयरन ऑक्साइड। ठीक है, याद रखिएगा option number A iron oxide correct है। रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण निम्नवत होता है किसके द्वारा? तो देखिए, रासायनिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण किसके द्वारा होता है? तो साथियों इलेक्ट्रोलाइसिस के द्वारा। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, शरीर में निम्न में से कौन सा संक्रमण से हमारी रक्षा करता है? तो देखिए, शरीर में निम्न में से कौन सा संक्रमण से हमारी रक्षा करता है? तो करेक्ट आएगा साथियों, याद रखिएगा डब्ल्यूबीसी, जो सफेद रक्त कण होता है ना साथियों, हमारे शरीर में ये संक्रमण को बढ़ने से रोकता है। अगला है, तपेदिक उत्पन्न करने वाला जीवाणु कौन सा है? तो याद रखिए, तपेदिक को उत्पन्न करने वाला जो जीवाणु है, बैक्टीरिया है, उसका नाम है mycobacterium, option number B. Next question देखिए, अगला है, आकाश पर सुंदर इंद्रधनुष किस कारण से बनता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो करेक्ट आएगा जल बिंदु से सूर्य प्रकाश का अपवर्तन, प्रकीर्णन और परावर्तन के कारण। तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर डी, जिसको हम बोलते हैं पुनः आंतरिक परावर्तन। अगला क्वेश्चन है, कोई पिंड है जो कि त्वरणहीन गति कर रहा है तो इसके संवेग परिवर्तन की दर क्या होगी? तो भाई देखिए, जब कोई भी पिंड त्वरणहीन गति कर रहा होता है तो उसके संवेग परिवर्तन की जो दर होती है वो बिल्कुल शून्य होता है, जीरो होता है। राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी शून्य। वैश्विक तापन के फलस्वरूप क्या हो सकता है? याद रखिएगा, वैश्विक तापन के फलस्वरूप देखिए समुद्र तल में वृद्धि होगी, फसल के स्वरूप में परिवर्तन होगा और तटरेखा में भी परिवर्तन होगा। राइट आएगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। निम्नलिखित में से कौन एक वेब ब्राउजर है? तो देखिए, गूगल क्रोम बिल्कुल वेब ब्राउजर है, ठीक है। सफारी ये भी वेब ब्राउजर है, ओपेरा ये भी आ एक प्रकार का वेब ब्राउजर है। तो उपयुक्त सभी जो हैं ये वेब ब्राउजर ही हैं। हेमेटाइट अयस्क, हेमेटाइट ये किसका अयस्क है आपको ये बताना है। सिंपल क्वेश्चन है, लोहा का यानी आयरन का अयस्क है hematite, option number C correct हो जाएगा। अगला है, डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमीथेन द्वारा ओजोन को नष्ट करने की प्रक्रिया मुक्त होती है किसके द्वारा? तो भाई डाइक्लोरो डाइक्लोरोमीथेन द्वारा ओजोन को नष्ट करने की प्रक्रिया जो होती है वो किसके कारण होती है? तो करेक्ट आएगा क्लोरीन के, ऑप्शन नंबर ए क्लोरीन।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला है अंतर्दर्शी यानी इंडोस्कोप क्या है? तो देखिए अंतर्दर्शी की बात करें यानी इंडोस्कोप की बात करें तो ये क्या है? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए, यह आहार नाल के भीतर देखने के लिए प्रयुक्त एक प्रकाशिक यंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क सेल किस प्रकार का सेल होता है? तो देखिए शुष्क सेल जो होता है ड्राई सेल, ये प्राइमरी सेल होता है साथियों, प्राथमिक सेल होता है। करेक्ट आएगा option number A. Next question है, चौराहों पर पानी के फुहारे में गेंद नाचती रहती है क्यों? तो चौराहों पर देखते हो ना पानी के फुहारे पर गेंद नाचती रहती है क्यों? तो ऑप्शन नंबर ए, पानी का वेग अधिक होने से दाब घट जाता है, इस कारण याद रखना। अगला है, निम्नलिखित में से कौन एक वाहन प्रदूषण का भाग नहीं है? यानी इनमें से कौन सा गैस है जो कि वाहन के प्रदूषण के माध्यम से उत्पन्न नहीं होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड तो है, नाइट्रोजन ऑक्साइड भी है, सल्फर डाइऑक्साइड भी है, हाइड्रोजन नहीं है। राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए, हाइड्रोजन। एक पेन ड्राइव क्या है? साथियों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो पेन ड्राइव की बात करें तो भाई हटाए जाने वाली द्वितीय भंडारक एकक है। पेन ड्राइव में जो चीज हम रखते हैं उसको तो हम हटा सकते हैं ना, करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला है, परमाणु बम में निम्न सिद्धांत कार्य करता है। तो देखिए परमाणु बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला है, किसका उपयोग पेट की अम्लता को हटाने के लिए किया जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो भाई पेट की अम्लता को हटाने के लिए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, स्टेनलेस स्टील का मिश्र धातु है जबकि वायु क्या है? अब देखिए स्टेनलेस स्टील जो है, स्टेनलेस स्टील का मिश्र धातु है जबकि वायु क्या है? तो ये मिश्रण है, गैसों का मिश्रण है ना, option number A. Tinea pedis नामक कवक से उत्पन्न होने वाली बीमारी कौन सी है? साथियों काफी अच्छा क्वेश्चन है ये भी, तो याद रखना टिनिया पेडिस नामक कवक से उत्पन्न होने वाली जो बीमारी है वह है एथलीट फुट, याद रखना एथलीट फुट। नेक्स्ट है, वायुमंडलीय दबाव को मापने के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो करेक्ट आएगा बैरोमीटर का प्रयोग करते हैं, ऑप्शन नंबर बी बैरोमीटर। ठीक है, देखिए हाइड्रोमीटर से क्या मापा जाता है साथियों? घनत्व मापा जाता है। बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब, मैनोमीटर से गैसों का दाब और हाइग्रोमीटर से आपेक्षिक आर्द्रता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेंज क्लेवर विधि किसके उत्पादन की एक व्यापारिक विधि है? तो भाई हेंज क्लेवर विधि ये किसके उत्पादन में प्रयुक्त होता है? तो ब्लीचिंग पाउडर के, सी ए ओ सी एल टू इसका रासायनिक सूत्र होता है, याद रखना। निम्न में से किसमें रक्त नहीं होता है किंतु श्वसन करता है? यानी इसमें इनमें से कौन सा वो जीव है जिसमें रक्त नहीं होता है लेकिन फिर भी वो सांस लेता है? करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी हाइड्रा। विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो देखिए विकास का जो सिद्धांत है वो किसने दिया था? तो चार्ल्स डार्विन ने दिया था, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। नेक्स्ट है, स्थायी चुंबक किसके बनाए जाते हैं? तो स्थायी चुंबक की बात करें तो ये इस्पात का बनाया जाता है और अस्थायी चुंबक जो होता है वो नर्म लोहे का बनाया जाता है।
नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण में निम्नलिखित में से कौन सा एक अनिवार्य है? तो देखिए नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण में कौन सा एक अनिवार्य होता है? तो zirconium, option number C correct हो जाएगा। यदि दूध को काफी समय तक बिना ढके रखा जाए तो दूध खट्टा हो जाता है, यह निम्नलिखित में से किसके कारण होता है? तो देखिए यदि दूध को काफी समय तक बिना ढके रखा जाए तो दूध खट्टा हो जाता है, यह किसके कारण होता है? तो भाई याद रखना लैक्टिक अम्ल के कारण, लैक्टिक एसिड दूध में पाया जाता है। अगला है केंचुए में कितनी आंखें होती है? तो देखिए जो केंचुआ होता है ना उसमें कोई भी आंख नहीं होता है, कोई नेत्र नहीं होता है, ठीक है। आगे देखिए मानव शरीर के भीतर खून निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता? तो याद रखिए मानव शरीर में अगर हिपेरिन की उपस्थिति होगी तो रक्त का थक्का नहीं बनेगा, ऑप्शन नंबर बी हिपेरिन। दांतों से खून गिरना किस विटामिन की कमी के कारण होता है? देखते हो ना कभी कभी दांतों से खून आता है, ये विटामिन सी की कमी से होता है साथियों, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से प्रमुख ग्रीन हाउस गैसें कौन सी है? तो इनमें से सबसे प्रमुख ग्रीन हाउस गैस है carbon dioxide, option number A correct answer हो जाएगा। श्रव परिसर में ध्वनि तरंगों की आवृत्ति क्या होती है? अब श्रव परिसर वो परिसर है जिसको हम सुन सकते हैं, जिसकी आवृत्ति होती है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज के बीच में। आगे देखिए नेक्स्ट है, यदि लोलक की लंबाई 4 गुनी कर दी जाए तो लोलक के झूलने का समय क्या होगा? याद रखिएगा करेक्ट आएगा 2 गुना हो जाता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है अनाज वाले पौधे किस कुल से संबंधित है? तो याद रखिए जो अनाज वाले पौधे होते हैं वो ग्रेमिनी कुल के पौधे होते हैं, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। मानव शरीर, ठीक है, के विद्युत प्रतिरोध का परिणाम कोटि क्या होता है शुष्क स्थिति में? तो करेक्ट आएगा साथियों 10 का पावर 6 ओम, याद रखिएगा। नेक्स्ट है कोरल रीफ यानी प्रवाल भित्ति का निर्माण किसके द्वारा होता है? तो करेक्ट आएगा सिलेंट्रेटा के द्वारा। काफी अच्छा क्वेश्चन है, याद रखना। नेक्स्ट है कंकाल का मुख्य कार्य क्या है? तो देखिए जो कंकाल होता है उसका मुख्य कार्य क्या होता है? तो शरीर को एक निश्चित आकार प्रदान करना, करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है एंथ्रोलॉजी का संबंध किससे है? तो साथियों देखिए एंथ्रोलॉजी का संबंध है पुष्पों के अध्ययन से, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। सूर्य के पृष्ठ यानी सरफेस का ताप कितना होता है? तो सूर्य का जो सरफेस होता है पृष्ठ, उसका तापमान होता है 6800 केल्विन, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। रेफ्रिजरेटर में शीतन किस प्रकार से होता है? यानी रेफ्रिजरेटर यानी फ्रिज, फ्रिज में ठंडक होती है, किसके कारण होती है? तो याद रखिए बाष्पशील द्रव के बाष्पन के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आएगा यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो कोशिका में कौन सा कार्य नहीं हो पाएगा? अब देखिए माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है, और अगर माइटोकॉन्ड्रिया का ही काम करना बंद कर दे तो भोजन का ऑक्सीकरण नहीं होगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। टोबैको मोजेक वायरस का संबंध किससे है? तो देखिए टोबैको मोजेक वायरस जो है इसका टोबैको मोजेक ये क्या है, ऐसा आपको क्वेश्चन ये पूछना चाहिए था। देखिए तो वायरस लिख ही दिया है, विषाणु होगा, ऑप्शन नंबर सी विषाणुओं से।
निम्नलिखित जीवाश्म ईंधनों में कौन स्वच्छतम ईंधन है? यानी ये जो जीवाश्म ईंधन आपको दिख रहे हैं इनमें से कौन सा एक स्वच्छतम ईंधन है? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी, प्राकृतिक गैस। अंतिम क्वेश्चन है, किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? तो इनमें से कौन सा पोषक तत्व है जिसका सबसे पहले मुंह में ही पाचन हो जाता है? याद रखिए कार्बोहाइड्रेट का। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट हो जाएगा। साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे ये। I hope आपको क्लास पसंद आया होगा और अगर आपको क्लास पसंद आया है तो लाइक जरूर करिएगा और अपने पांच दोस्तों को जरूर शेयर करिएगा। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में अगले क्लास में। तब तक बिंदास तरीके से पढ़ाई करते रहिए। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।